नमस्कार किसान भाइयों किसान भाइयों, पहले तो मैं आपको ये खेत दिखा दूँ, इसमें आपको एक भी पौधा बीमारी से ग्रसित नज़र नहीं आएगा। इसमें न ही कोई आपको कंसुआ दिखाई देगा और सबसे बड़ी बात ये है कि इसमें अभी तक किसी भी दवाई का प्रयोग नहीं किया गया है। आपने पहली साल देखा होगा कि आ, किसान भाइयों ने भी अंधाधुंध दवाइयों का प्रयोग किया था, लेकिन वो कंसुआ टॉप बोरर को नहीं कंट्रोल कर पाए थे और फसल पर बुरा प्रभाव पड़ा था। लेकिन ये जो मैं खेत दिखा रहा हूँ आपको, ये जो खेत है नीतू धामा का ये खेत है और इसमें देखो कितना हरापन है। एक भी पौधा मुझे अभी तक इसमें ऐसा नहीं दिखाई दिया जो रोग से ग्रसित हो और उसमें कोई भी कंसुआ लगा हो। तो ये कैसे संभव हो पाया, इसी की जानकारी मैं आपको आज की वीडियो में देने वाला हूँ। यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें। किसान भाइयों, पहले मैं इसका नाम बता दूँ, इसका नाम pheromone trap है और ये कैसे काम करता है, कैसे ऐसे काम करेगा जिससे कि दवाई की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और इसका 100% रिजल्ट आएगा, ये मैं पूरी जानकारी आपको बताऊंगा। तो मैंने इसका नाम बता दिया है। ज़्यादातर इसकी जो चीनी मिलें हैं वो उपलब्ध करा रही हैं, ये दोराला चीनी मिल ने उपलब्ध कराया है। इसकी कीमत तीस रुपये उन्होंने रखी है। वैसे ये ऑनलाइन भी मिल जाता है, वहाँ पर थोड़ा ये आपको महंगा मिलेगा, लेकिन यहाँ पर ये किसानों के हित में काम करते हुए इसको तीस रुपये में उपलब्ध करा रही हैं। ये देखिए खेत पर इन्होंने जगह जगह इसको लगा रखा है और एक एकड़ में दस से बारह ये काफ़ी होते हैं। अब ये काम कैसे करता है पहले ये बताऊं। इसके जो अंदर आपको ये दिखाई दे रहा है, यहाँ पर एक कैप्सूल लगा दिया जाता है, उससे सुगंध निकलती है, ये जो आप देख रहे हैं, और वो जो कैप्सूल होता है लगभग दो महीने तक काम करता है। इसमें से एक स्पेशल सुगंध निकलती है जो तितली होती है। मैं आपको पहले तितली के बारे में बता दूं, जो तितली होती है वही अंडे देती है। अंडे के बाद में उन्हीं से अर्ली शूट बोरर यानी कि कंसुआ लगता है। इसके बाद में वो सुंडी बन जाती है और अंत में आकर उस सुंडी के ही पंख निकल आते हैं और वो फिर उड़ जाती है और उसके बाद में फिर से अंडे देना चालू कर देती है। तो ये एक जीवन चक्र चलता रहता है। ये उस जीवन चक्र को तोड़ने का ही काम करती है। इसमें से जो सुगंध निकलती है, जो सफ़ेद तितली होती है, खासकर जो नर होता है वो इससे आकर्षित होता है इस सुगंध से और यहाँ पर आकर के इस पर बैठ जाता है। फिर ये जो आपको नीचे पोलोथीन दिखाई दे रही है, इसमें आकर के वो घुस जाता है। जैसे ही वो उसके अंदर घुसेगा तो वो यहीं पर रह जाता है और यहीं पर उसकी मौत हो जाती है। तो मैं आपको ये बताऊं कि इसमें नर घुसता है, मादा नहीं घुसती, और जब इसमें नर घुस जाएगा तो नर मादा का मिलन नहीं होगा और अंडे भी नहीं होंगे। तो इसलिए इनका जो सुंडियाँ होती है, इसका जो पूरा जीवन चक्र होता है वो टूट जाता है। तो इसीलिए ये फ़ायदे का सौदा है। बिना दवाई के ही किसान अर्ली सूट बोरर और जो टॉप बोरर आते हैं उस पर कंट्रोल हो जाता है और ये एक बहुत ही अच्छा यंत्र है। किसान भाइयों, आप ज़्यादा उत्पादन लेने के लिए कई तरह के कीटनाशकों का प्रयोग करते हैं और उर्वरकों का प्रयोग भी करते हैं, तो इसमें आपकी बहुत ज़्यादा लागत आ जाती है।
तो ये तो इतना कोई महंगा सौदा आपके लिए नहीं है। इसमें लगभग एक एकड़ में आपका तीन सौ रुपये के आसपास खर्च आएगा। लगाना भी बहुत आसान है, झंझट नहीं है, इसे आप लगा सकते हैं और इससे जो आपको फ़ायदा मिलेगा वो बहुत ज़्यादा फ़ायदा आपको मिलने वाला है। ये मैंने आपको खेत दिखा रखा है, इसमें एक भी पौधा बीमारी से ग्रसित नहीं है, जबकि एक दो पौधे में तो कंसुआ फिर भी आ जाता है। यदि आप कोरोजन का भी इस्तेमाल करते हो तो भी उसमें रोग दिखाई देता है, लेकिन इसमें एक भी पौधा ऐसा नहीं है, इस पे हरापन है और इसमें कहीं पर भी मुझे रोग नहीं दिखाई दे रहा। तो ये एक फ़ायदे का सौदा है। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए सभी किसान भाइयों को नमस्कार।